खीरे के बिना क्यों अधूरी रहती है श्री कृष्ण जन्माष्टमी की पूजा? कृष्ण जन्माष्टमी की पूजा के दिन ऐसा खीरा लाया जाता है जिसमें थोड़ा डंठल और पत्तियां लगी हों। जन्माष्टमी की पूजा में खीरे के उपयोग के पीछे की मान्यता है कि जब बच्चा पैदा होता है तब उसको मां से अलग करने के लिए गर्भनाल को काटा जाता है। ठीक उसी प्रकार जन्माष्टमी के दिन खीरे को उसके डंठल से काटकर अलग किया जाता है। ये भगवान श्री कृष्ण को मां देवकी से अलग करने का प्रतीक माना जाता है। ऐसा करने के बाद ही विधि विधान से पूजा शुरू की जाती है। श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन खीरे को काटने की प्रक्रिया को नाल छेदन कहते हैं। इस दिन पूजा के दौरान खीरे को भगवान कृष्ण के पास रख दें। रात में जैसे ही बारह बजे यानी भगवान कृष्ण का जन्म हो, उसके तुरंत बाद एक सिक्के की मदद से खीरा और डंठल को बीच से काट दें। इसे नवविवाहित या गर्भवती महिला को खिलाया जाता है। इसे खिलाने से भगवान श्री कृष्ण की तरह पुत्र की।